Guys welcome back to Vikram tutorial. Chemistry के आज JAC 2015 में जो क्वेश्चन आ चुका है उसका हम ऑब्जेक्टिव प्रश्न को लेने वाले हैं और ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन शुरू करते हैं। ये हमारे झारखंड एकेडमिक काउंसिल 2015 के क्वेश्चन से जो आठ क्वेश्चन आए हुए हैं वो सारे क्वेश्चन का हम आंसर बताने वाले हैं और उसका एक्सप्लेनेशन भी नीचे में दिया हुआ है। तो क्वेश्चन हम इंग्लिश में पढ़ेंगे, हिंदी में आप लोग देख लीजिएगा। The number of part sorry number of particles in the unit cell of a simple cube is, option A रहा वन टू थ्री एंड फोर। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वन। क्यों होगा? क्योंकि एस सी में आपका वन होता है, बी सी सी में टू होता है and F C C, S C P और सी सी पी में फोर होता है। और इसका और भी डिटेल से अगर जानना है तो आप लोग को हंड्रेड प्लस कमेंट करना होगा, तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। और क्या क्या समझ में नहीं आता आप लोग ये भी बात नीचे में कमेंट कर सकते हैं। Question number two, which of the following aqua solution has the highest boiling point? मतलब इसका ऑप्शन है one percent glucose, one percent sucrose, one percent N A C L, one percent C A C L two. इसका आंसर होगा D one percent C A C L two. Highest boiling point जो होगा one percent C A C L two होगा। आगे बढ़ते हैं, इसका भी डिटेल से सॉल्यूशन हम बोलिएगा तो लाएंगे। Emulsion is a colloidal solution of, इसका आंसर होगा बी टू लिक्विड्स। ठीक है, क्या आंसर होगा? टू लिक्विड्स, यानी इमल्सन जो है कोलाइडल सॉल्यूशन होता है कितने का? टू लिक्विड्स का। Four number, fourth number question, which of the following noble gases is most reactive? जो है निम्न में से कौन सा निष्क्रिय गैस सबसे अधिक क्रियाशील है? तो ये आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जीनन, और जीनन ही कंपाउंड का फॉर्मेशन करता है। तो neon is the least reactive, याद रखिएगा मोस्ट रिएक्टिव तो आपको पता चल गया जीनॉन, कभी क्वेश्चन में आ जाए लिस्ट रिएक्टिव तो neon is the least reactive. Question number हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा five, which of the following forms coloured salt? तो कलर्ड सॉल्ट होगा option number D F E three plus, C U plus, Z N two plus, A G plus, ये सारे व्हाइट कलर्ड सॉल्ट का फॉर्मेशन करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, कभी क्वेश्चन में पूछ देगा कि which of the following forms coloured salt, sorry disc मतलब क्या बोलते हैं व्हाइट कलर्ड सॉल्ट, तो आंसर हो जाएगा आपका C U plus, Z N two plus, A G plus में से कोई भी रह सकता है। और भी कलर्ड कंपाउंड होते हैं, मतलब व्हाइट कलर्ड कंपाउंड होते हैं, यानी कलरलेस जिसको बोलते हैं। ठीक है, question number six, which of the following compounds is optically active? तो इसका आंसर हो जाएगा बी टू ब्यूटेनल, क्योंकि एक याद रखिएगा नीचे में लिखा हुआ only chiral carbon containing compounds are optically active. तो कायरल कार्बन जो वाला होता है वो टू ब्यूटेनल, टू ब्यूटेनॉल होता है। ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है कभी बोलने में। Question number seven, Lucas test is used to distinguish ये तो हो जाएगा इसका answer alcohols, option number A. और ये देखिए एक कीड़ा भी घूम रहा है, कीट। Question number eight, which of the following amines forms alcohol on treatment with H N O two? इसका आंसर होगा A C H three N H two. तो ध्यान रखिएगा, मेहनत कीजिएगा और बने रहिएगा विक्रम ट्यूटोरियल चैनल में, क्योंकि हम लगातार आप लोगों को केमिस्ट्री के प्रीवियस ईयर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ हम आएंगे और सारे क्वेश्चन का एकदम हंड्रेड परसेंट सही जवाब रहेगा, क्योंकि क्वेश्चन बैंक में बहुत सारे क्वेश्चन का गलत जवाब रहता है। तो thank you very much, keep smiling, keep working hard and keep learning. Thank you very much.